तो आज के लेक्चर में हम जानने वाले हैं Atomic mass unit के बारे में, ठीक है। तो देखिए, मास की जो यूनिट है, हमें पता है केजी में हम मास को मेज़र कर सकते हैं, ग्राम में मेज़र कर सकते हैं, लेकिन जब हम बहुत ही माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल के बारे में बात करेंगे जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इनका मास बहुत ही कम होता है, तो इनके लिए केजी या ग्राम बहुत बड़ी यूनिट है। तो इसलिए हमने एक स्मॉल यूनिट इंट्रोड्यूस की हुई है जिसको हम नाम देते हैं Atomic mass unit का, और इसको हम डाल्टन या यूनिफाइड मास के नाम से भी जानते हैं। सिंबल के बारे में बात करें तो या तो हम इसको एम यू से रिप्रेजेंट कर देंगे, या यू से रिप्रेजेंट कर देंगे, या डाल्टन से डी ए से रिप्रेजेंट कर देंगे, ठीक है। अब जो इसकी बेसिक डेफिनेशन है वो क्या है कि one M U is one twelfth of mass of one carbon atom. Carbon कौन सा होना चाहिए? सी ट्वेल्व। तो कार्बन के वन एटम का वन बाई ट्वेल्व अगर हम लें तो that is defined as a one M U. और अगर हम इसको देखें वैल्यू इसकी तो one point six six into ten to the power minus twenty four gram जो है ये इसकी यूनिट होने वाली है। केजी में चेंज करें तो one point six six into ten to the power minus twenty seven K G ये मास होगा, ठीक। अब देखिए, जो वन एम यू हमने डिफाइन किया है तो जो न्यूट्रॉन होता है या प्रोटॉन होता है इसका मास लगभग वन एम यू ही माना जाता है। यानी आप ऐसे समझ लीजिए कि न्यूक्लियस में जो पार्टिकल हैं, चाहे वो प्रोटॉन हो या न्यूट्रॉन हो, उसका मास जो है हम लेते हैं वन एम यू, ठीक है। और हमें पता है कि न्यूट्रॉन का मास और प्रोटॉन का मास ऑलमोस्ट सिमिलर है, थोड़ा सा डिफरेंस इनके बीच में, तो one M U close to mass of neutron या मास ऑफ प्रोटॉन, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ कि वन एम यू की एक और डेफिनेशन है कि one M U is equal to one upon N A gram. N A आपको पता होना चाहिए कि N A is a symbol for Avogadro's number और इसकी वैल्यू होती है six point zero two two into ten to the power twenty three, ठीक है। तो ये एम यू हमने जो है इंट्रोड्यूस किया है ताकि हम एटम का मास निकाल सकें और उसको सिंप्लीफाइड वे में केजी और ग्राम में रिप्रेजेंट ना करके थोड़ा से सिंप्लीफाइड वे में हम उसको तैयार कर पाए, ठीक।